Hi guys, this is Shyammaurya. Now I'm going to tell you vocabularies from editorial of the Hindu. Today date is 8 February 2023 और आज है प्रपोज डे। जिन लोगों ने कर दिया वो अच्छी बात है, ना कराए तो वो कर लें। अभी वैसे सुबह का टाइम है। And I will explain you whole editorial in Hindi so that you can understand each and every word by clearly. ठीक है, बहुत अच्छे से आप समझ पाएँ and hone your reading skill, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का हमारा एडिटोरियल ओपन सीजन, इसका मीनिंग होता है ओपन सीजन का कि मान लीजिए लीडर हैं वो अभी रिस्ट्रिक्शन में हैं, पाबंदियों में हैं और उनके बारे में हम कुछ भी लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, कह सकते हैं, वो ओपन सीजन कहलाता है। इस फ्रेज का मीनिंग है। ठीक है, अब क्या है पोस्ट पोल टाई, इसका सबटाइटल अगर मैं पढ़ने की बात करूं, पोस्ट का मतलब बाद में, पोल का मतलब इलेक्शन, टाई का मतलब यानी टाई बांधना या टाई अप करना। मोर क्रूशियल, बहुत इंपॉर्टेंट है इन मेघालय में। मेघालय राज्य में क्या है, अभी इलेक्शन का समय है। देन एनी यानी कोई प्री पोल यानी पोल से पहले यानी इलेक्शन से पहले अंडरस्टैंडिंग, किसी के साथ अंडरस्टैंडिंग बनाना उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पहले टाई अप कर लो, किसमें, मेघालय में। ठीक है, वो ज़्यादा बढ़िया है। तो ये टाइटल सब टाइटल आई होप दोनों ही क्लियर हो गए होंगे। अब मैं पहले करता हूँ बुकैब को कवर। बुकैब को कवर करने के बाद मैं करूँगा एरर के क्वेश्चंस, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेट अनाउंस हो गई है और बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, तो हम बुकैब कर लेते हैं। बुकैब आज की हमारे कॉलिशन का मतलब होता है गठबंधन या गुटबंदी, अलायंस जिसको बोलते हैं या अलाइनमेंट बोलते हैं। फ्लूइड का मतलब तरल पदार्थ होता है, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन अस्थिर यानी कि अनस्टेबल, क्योंकि फ्लूइड हमेशा कैसा होता है, अनस्टेबल होता है। ठीक है, हॉपिंग का मतलब ये भी बहुत अच्छा वर्ड है, आपको शायद नहीं पता हो, कूदना एंड जंप लाइटली। अगर पता था तो आप मुझे कमेंट करें कि सर मुझे पहले से पता था। बहुत अच्छा वर्ड है। आउटगोइंग का मतलब सत्ता छोड़कर जाने वाला, यानी लीविंग अ प्लेस और अ पोजीशन। फ्लिप्ड का मतलब पलटना, झटका, रिवर्स, अल्टरनेट, फ्लिप ओवर, ये सब क्या है इसके synonym है। बहुत अच्छा वर्ड है। मैट्रिलिनियल का मतलब होता है मातृवंशीय, यानी कि मम्मी से संबंधित, descendant, descent, descent through the female line, यानी कि फीमेल की लाइन की तरफ से होना आपका। ठीक है, वो मैट्रिलिनियल कहलाता है। एथनिकली का मतलब जातीय आधार पर या with respect to ethnic ethnicity, यानी कि जातीय आधार पर आपको डिवाइड करना, देखना, वो एथनिकली कहलाता है। इमिग्रेंट बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसका मीनिंग होता है किसी देश में जाने वाला, यानी कि a person who comes to a country, एक देश में आता है, where they were not born, वहाँ पर उसका जन्म नहीं हुआ था, in order to settle there, लेकिन वहाँ पे आता है तो वो सेटल होने के लिए आता है, उसे इमिग्रेंट बोलते हैं। अब एक वर्ड होता है एमिग्रेंट, ये आपको बताना है इसका मीनिंग क्या होता है। अगर आपने एग्जैक्टली आपको पता है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं पता है तो पता कर लें, मैं कल के क्लास में बताऊंगा। ये आपका होम टास्क है। ग्राफ्ट का मतलब रिश्वत देना भी होता है, रिश्वत भी होता है, कठोर परिश्रम करना भी होता है, जिसको हम ब्राइबरी बोलते हैं। ठीक है, अच्छा एक वर्ड होता है ग्रीज पाम।
ग्रीस पाम, ठीक है, इसका मीनिंग बताना है क्या होता है, ये ईडियम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्ट्राइकिंग का मतलब होता है अत्यधिक आकर्षक या किसको हिट करना ये भी कहलाता है, या ध्यान आकर्षित करने वाली, जिसका synonym होगा हिट। लॉप साइडेड का मतलब एक तरफा, असंतुलित या ट्विस्टेड टुवर्ड वन साइडेड, जिसको हम बोलते हैं, यानी एक तरफा मुड़ा हुआ होना, ठीक है। वॉश देयर हैंड का मतलब होता है स्टॉप बीइंग इन्वॉल्व, यानी किसी भी चीज़ में सम्मिलित नहीं होना। Connected with it in any way, किसी भी एंगल से कनेक्ट भी नहीं होना। शॉर्ट्स का मतलब दा होता है, या गोली मारना भी होता है, मारना भी तो पैलेट का मतलब फेंकना, ठीक है, ये सारे मीनिंग इसी के हो जाएंगे जो मैंने लिख दिया है, ठीक है। तो ये थी आज की बुक ऐप, ज़्यादा नहीं थी लेकिन अच्छी बुक ऐप थी, क्योंकि पॉलिटिकल वे में लिखा हुआ है तो जाहिर सी बात है ज़्यादा बुक ऐप नहीं मिलेगी और आसानी से समझ में भी आ जाता है। अब चलते हैं हम एरर के क्वेश्चन से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्लैंग वाले हैं। अब स्लैंग का मीनिंग समझ गए हो तो अच्छी बात है, नहीं समझी होगे तो मैं बता देता हूँ, जिसको बोलते हैं रिडंडेंसी, यानी कि सुपरफ्लुअस मीनिंग वर्ड, जिसमें मीनिंग्स रहेंगे, तो वही हमें पहचानना और आसानी से जज भी कर पाओगे। ऑल द मेंबर्स, यानी कि ये प्लूरल फॉर्म में हो गया तो ये भी प्लूरल है, नाउन, ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छी बात है। ऑफ द बोर्ड, ठीक है, यानी कि ये प्लूरल सब्जेक्ट हो गया तो वह भी प्लूरल आ गई, इसका मतलब ये भी सही है। सबसे पहले आपको यही देखना होता है कि tense को चेक करना है। tense चेक कर लिए, प्रेजेंट में, पास्ट में कैसे, ठीक है, सब्जेक्ट प्लूरल है, ये सब देखना होता है। देख लिए, पहला टारगेट जब भी एरर करो यही करना, काइंडली रिक्वेस्टेड टू अपीयर, ठीक है, इन द नेक्स्ट मॉर्निंग, उन्होंने कहा रिक्वेस्ट है कि आप अपीयर होना, सामने आना अगली सुबह, ठीक है। एक चीज़ बताइए बोर्ड वालों के सामने, देखो मैं आपको बता दूं, all the member of the board, जो भी बोर्ड के मेंबर हैं, ठीक है, आर रिक्वेस्टेड, काइंडली की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि रिक्वेस्टेड और काइंडली बात एक ही है, ठीक है। उनको रिक्वेस्ट है कि अपीयर हो नेक्स्ट मॉर्निंग, ठीक है, इन मीटिंग में। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे जो एरर है, आप काइंडली और रिक्वेस्ट दोनों ही एक साथ में लगा दिए, जिससे कि ये क्या हो रहा है, रिडंडेंसी, रिडंडेंसी हो रही है, ये सुपरफ्लुअस हो रहा है, ठीक है। तो, तो समझ में आ गया एरर कौन से पार्ट में, आपके थर्ड पार्ट में, वन टू थ्री, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, when he lent me some books, उसने मुझे कुछ किताबें उधार दी। ही आस्क्ड, मुझसे पूछा, he asked me to return them back by the end of the month, और उसने मुझसे कहा कि आप ना इसे लौटा देना महीने के अंत में, ठीक है। एक चीज़ बताइए, इसमें भी एरर समझ में आ गया होगा क्योंकि मैं पहले ही बता दिया है, रिटर्न बैक यानी कि इसमें रिडंडेंसी हो रही है, क्या हो रहा है, रिडंडेंसी हो रही है। जब भी रिडंडेंसी यानी सुपरफ्लुअस जिसको हम बोलते हैं, जब भी सुपरफ्लुअस हो तो उसमें क्या है, आपको हटा देना है, उसी में एरर फाइंड करना है। तो देखिए रिटर्न लगा दो या बैक लगा दो, बात तो एक ही है, वापस लौटाना। तो इसका मतलब इन दोनों में कोई एक ही लगाना है और यही एरर है हमारे पास। हम्म। ये क्या है एरर, यानी कि पार्ट कौन सा है, ये ज़्यादा हो गया, ये इतना, ये वाला पार्ट है, ठीक है। इसमें थर्ड पार्ट में एरर है। आसान था, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन मालूम होना चाहिए। आगे है पाकिस्तान सपोर्ट, पाकिस्तान का जो सपोर्ट है टू द टेररिस्ट, किसके, आतंकवादियों के लिए, ऑफ इंडिया के, इंडिया में, ठीक है, शुड बी यूनिवर्सल कंडेम्ड, उनको यूनिवर्सली मतलब चारों तरफ से, सारी चारों तरफ से जितनी भी साइड से सब तरफ से उसे कंडेम्ड किया जाए, निंदा की जाए, बाय ऑल और नो एरर। पता चला? चलो नहीं पता चला मैं बता देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे यूनिवर्सली लगा दिया मतलब चारों तरफ से लगा दिया, तो बाय ऑल की क्या ज़रूरत है, बाय ऑल की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी कि एरर जो है वो बाय ऑल का है। अगर मैं इसे हटा दूँ तो हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आज के एरर, ज़रूर बताना, मैं कम्युनिटी में पोस्ट करूँगा और आपको आंसर देना है। अच्छा, कम्युनिटी में मैं पोस्ट तो करता हूँ और आप आंसर भी देते हो, लेकिन एक बात समझ नहीं आती, लाइक क्यों नहीं करते हो भाई? लाइक कर दिया करो, ये रिक्वेस्ट है आपसे, हम्बल रिक्वेस्ट है, ताकि मैं आपको चीज़ें बढ़िया लेवल से और डेली के बेसिस पे प्रोवाइड करा पाऊँ, ताकि आपकी स्टडी में मैं हेल्प कर सकूँ, ठीक है। चलो हम चलते हैं अब एडिटोरियल पर। देखिए ओपन सीजन मतलब जहाँ पे रिस्ट्रिक्शन में है लीडर लोग और उन पे हम कोई भी कमेंट कर सकते हैं, उनके बारे में कह सकते हैं, क्योंकि अभी हमारे पास छूट है, ओपन है हमारे लिए सारी चीज़ें, ठीक है। तो इसका मीनिंग समझ में आ गया। दूसरा है पोस्ट पोल, मतलब इलेक्शन के बाद, टाई मतलब बांधना, मोर क्रूशियल बहुत इंपॉर्टेंट है इन मेघालय में, टाई अप करना बाद में वो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। देन एनी प्रीपोल अंडरस्टैंडिंग, किसी प्रीपोल यानी कि प्रीपोल का मतलब पहले इलेक्शन से कोई अंडरस्टैंडिंग बना लेना, उससे ज़्यादा बेहतर है कि आप टाई अप कर लें, ठीक है। As a state use to coalition, coalition का मतलब गठबंधन करना गवर्नमेंट की, as a state use to जो पहले से यूज टू करता है, यूज टू है कॉलिशन का गठबंधन का। एंड फ्लूड मतलब आहिस्ता है loyalty of the its politicians, जो भी नेता हैं उनकी लॉयल्टी नहीं है बिल्कुल भी, क्या नहीं है, लॉयल्टी नहीं है, भरोसेमंद नहीं है, वो कभी भी फ्लूड हो सकते हैं, अनस्टेबल हैं, वो चेंज हो सकते हैं कहीं से कहीं भी, ठीक है ना। तो ये क्लॉज फिनिश हुआ। दूसरा क्लॉज मैं फिनिश करता हूँ। मेघालय हैज़ हैड, हैड का मतलब लेना, at least a third of its sixty M L A, ठीक है, मतलब साठ में से तीस M L A hopping party during the five year term of the outgoing assembly. ये क्या कहना चाह रहे हैं कि Meghalaya has had at least third, a third of sixty M L A, यानी सिक्सटी का थर्ड निकालता हूँ तो कितना आएगा? ट्वेंटी एम एल ए, यानी ट्वेंटी एम एल ए तो लेना ही लेना है। होपिंग, उछल कूद करना पार्टियों का, ठीक है। During the five year term, जो पाँच साल का इलेक्शन होता है उसकी बात चल रही है अभी, ठीक है। आउटगोइंग असेंबली, क्योंकि असेंबली जो है वो खत्म होने वाली है, दूसरा अब आने वाला इलेक्शन होंगे, तो उसमें लगभग एक पार्टी को बीस, अगर क्या करना है, बीस एम एल ए लेना चाहते हैं तभी वो सही से चला पाएंगे, वरना कुछ भी हो सकता है, क्योंकि लॉयल्टी तो है नहीं वहाँ पे। Even in the run up to the election schedule for February twenty seven, National People Party N P P, National People's Party candidate flipped side to become the Bharatiya Janata Party candidate and Congress candidate switch to the Trinamool Congress T M N C, इसको हम बोलते हैं टी एम सी, ठीक है। अब ये हमारा क्या है, सेंटेंस है। इवन मतलब भी, यानी कि इवन लग गया, इसका मतलब पूरे सेंटेंस को ये क्वालिफाई कर रहा है, जोर देने की कोशिश कर रहा है। इन द रनअप मतलब जो चल रहे हैं, the election schedule for twenty seven February, सत्ताईस फरवरी को क्या है, इलेक्शन है। और national P-, national people's party N P P की बात करें तो कैंडिडेट फ्लिप का मतलब चेंज हुए, ठीक है, या कूद गए, कुछ भी वजह से झटका दे दिया। साइड्स टू बिकम अब भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट, उन्होंने क्या किया कि कुछ कैंडिडेट ऐसे थे एनपीपी के जो किधर चले गए, भारतीय जनता पार्टी की तरफ चले गए। एंड कांग्रेस कैंडिडेट, कुछ कांग्रेस के कैंडिडेट थे, स्विच कर लिया उन्होंने टू द तृणमूल कांग्रेस के लिए, टीएमसी में वो चले गए। तो मतलब लॉयल्टी तो है नहीं, यहाँ से वहाँ भागते रहते हैं वहाँ के मेघालय के जितने भी लीडर हैं, ठीक है, उसकी बात हो रही है। आगे देखें, इन टू थाउजेंड इन टू थाउजेंड यहाँ से in two thousand eighteen the Congress had won twenty one seats, NPP twenty, BJP two and regional parties and independent the rest. ये क्या कहना चाह रहा है कि 2018 का जो इलेक्शन था, कांग्रेस हैड वन, इक्कीस सीटें जीती कांग्रेस ने, एनपीपी नेशनल पीपल पार्टी उसने बीस सीटें जीती थी, बीजेपी ने मात्र दो सीटें जीती, एंड रीजनल पार्टी और जो क्षेत्रीय पार्टी थी एंड इंडिपेंडेंट और जो स्वतंत्र भी थी उन्होंने रेस्ट ऑल, मतलब अब जोड़ लीजिए 41 43 तो इन लोगों ने बीजेपी कांग्रेस एनपी, एनपीपी ने जोड़ ली, बाकी सबने एक एक दो दो जीत ली होगी जैसा भी हो, ठीक है, वो ये कहना चाह रहे हैं। तो ऐसे ऐसे इन्होंने स्टैटिस्टिक्स दे दिया ऑफ सीट्स, ठीक है, इलेक्शन ऑफ 2018 का। Meghalaya is the only state among three in the north east going to the poll now where the Congress has a fighting chance. ये यहाँ तक सेंटेंस है, ठीक है। अब ये क्या कहना चाह रहे हैं कि Meghalaya is the only state, केवल एक ही स्टेट है among three north east, north east की बात करूं उनमें, ठीक है, उनमें यही स्टेट एक ऐसा है जिसमें कांग्रेस अपनी बढ़त बना सकती है कि going to the poll now, जिसमें तीनों इलेक्शन पोल होने वाले हैं, where the Congress has a fight chance, जिसमें कांग्रेस फाइट करने का चांस है और अच्छा परफॉर्म कर सकती है वो।
ठीक है, आगे देखें, the main party once the main political force in Meghalaya has no MLA though it was the single largest party 2018। ये क्या कहना चाह रहे हैं, पार्टी मतलब कांग्रेस की बात है, once the main political force, सबसे मेन जो पॉलिटिकल फोर्स मेघालय में हैज़ नो एमएलए, कोई एमएलए नहीं है, दो यद्यपि it was the single largest party, तब भी ये क्या है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी 2018 में रही। ठीक है, जबकि देखिए कोई एमएलए नहीं है फिर भी इसका दबदबा रहा। आगे देखें, the BJP is contesting all 60 seats in the hope of reaching a double digit figure. अब बीजेपी क्या कर रही है, जब 60 सीटें हैं मेघालय तो 60 सीटों पर लड़ रही है। अब यहाँ देखिए बीजेपी इज कंटेस्टिंग मतलब लड़ रही है ऑल 60 सीट पर, इन होप जिसकी वो आशा है हमें कि reaching the double digit figure, कि दो सीटें मिली थी अब उसे 20 सीटें मिल जाए, डबल डिजिट हो जाए। ठीक है, वो ये चाहती है, तो इसलिए क्या कर रही है वो 60 सीटों पे अब खुद से लड़ रही है, किसी से इसने टाई अप या किसी से अलायंस नहीं किया। The T M N C, T M C की बात करूँ, तृणमूल तृणमूल कांग्रेस की बात करूँ, which became the state's opposition party overnight after 12 M L A, MLA switch over in November 2021 is fielding 55 candidates. अब ये क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि टीएमसी जो है which become a state opposition party बन गई ओवरनाइट, रात भर, रात में ही। क्यों? क्योंकि 12 कांग्रेस के जो एमएलए थे उसने स्विच कर लिए, इधर को आ गए। इसलिए 2021 की बात है नवंबर, उसमें 12 एमएलए अब टीएमसी में आ गए, तो जाहिर सी बात है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन सकती है, या फिर हम कहें ओपोजिशन पार्टी बन गई। ठीक है, is fight is fielding, TMC is fielding 55 candidate. अब वो किसकी फील्डिंग कर रही है, लगभग 55 कैंडिडेट की, यानी कि ये भी एक बड़ी बात है। अब देखो किसके कितनी सीटें मिलती हैं ये तो बात को ही पता चलेगा। The most influential regional entity, अब इससे क्या हुआ कि रीजनल मतलब क्षेत्रीय एंटिटी बन गई, सबसे अच्छी तगड़ी पार्टी बन गई। The United Democratic Party is contesting 46 seats. अगर यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी की बात करूँ जो लड़ रही है वो 46 सीटों पर लड़ रही है, बाकी इन्होंने टाइप किया होगा, ठीक है, किसी किसी को मतलब बंटवारा कर लिया होगा। आगे देखें, the state political politics is driven by the dynamic, dynamic मतलब चेंज होने वाली, ऑफ थ्री मैट्रिनियल ट्राइब्स। यहाँ पे तीन तरह की ट्राइब रहती हैं, उसमें चेंज होता है, पॉलिटिक्स उसी पर लड़ती है। क्यों? पहली तो है खासी, दूसरी है जैंतिया ट्राइब्स, ठीक है, खासी जयंती मेघालय में पाई जाती हैं, क्वेश्चन भी आता है जीएस में, ध्यान रखना। दैट आर एथनिकली क्लोजर, जो कि एथनिकली जातीय तौर पे दिखने में वैसे वो काफ़ी क्लोजर हैं। एंड एक गारो ट्राइब, ये भी मेघालय में पाई जाती है, which the held the Chief minister chair 34 year since the formation of the state over 50 year ago, कि गारो जाति के ही जो चीफ मिनिस्टर हैं जो कि 34 साल हो चुके हैं उन्हें बने हुए, जबकि 50 साल से वहाँ स्टेट ही बना है और 34 साल से वो राज्य कर रहे हैं, तो एक बड़ी बात है। तो ये तीन ऐसी जातियाँ हैं, इन पे ही शासन करना है। अगर इनको हमने कंट्रोल में कर लिया तो जाहिर सी बात है सरकार बन जाएगी, ऐसी पार्टी सोचती है। The Garo have often sought the separate state, उन्होंने हमेशा मांग की है, शॉर्ट का मतलब मांग करना, सेपरेट मतलब अलग स्टेट की। Although the demand has been somewhat, कुछ ना किसी तरीके से म्यूट दिस टाइम, और लेकिन वो किसी ना किसी तरह से बात दबाई दबा दी जाती है और बात हट जाती है, लेकिन अभी पता नहीं कैसे ये डिमांड म्यूट हो गई है, शांत हो गई है। ठीक है, आगे देखते हैं द खासी जयंती हिल एंड कंपास। अब यहाँ से देखिए आप, खासी जयंती हिल एंड कंपास से मतलब घेरे हुए 36 ऑफ द सीट्स 60, यानी 60 में 36 सीटें खासी जयंती हिल्स में हैं वहाँ पे, ठीक है। एंड गारो हिल्स 24 सीट्स, वहाँ पे कितनी है, 24 सीट्स हैं। तो जाहिर सी बात है 60 सीटों को मतलब तीनों इन ट्राइब्स की बात है, अगर ये तीनों ट्राइब कंट्रोल में कर लिए, वैसे भी ट्राइबल एरिया है वो, ठीक है, अगर कंट्रोल में करते हैं तो सरकार बन जाएगी। The ruling NPP and prime challenger, जो कि सबसे बड़ा मुख्य चैलेंजर है, टीएमसी आर फेसिंग ऑफ, जो फेस कर रही है in the Kharo Garo hills where the contest is the most intense, जहां पर जो कंटेस्ट है, लड़ाई है, वो काफ़ी टफ है, क्योंकि सब सब चैलेंजिंग पार्टियां हैं, ठीक है। The issue of Bangladeshi immigrant issue, अगर मुद्दा अगर बात करूं बांग्लादेशी इमिग्रेंट जो लोग सेटल होने के लिए आते हैं यहाँ पे, the staple of Assam elections entered Meghalaya this time with the NPP and BJP trying to portray the T M N, TMC as a Bengali party sympathetic to people from India's neighbor. अब यहाँ से देखिए आप द इशू, ये जो मुद्दा है और बांग्लादेशी इमिग्रेंट का, ठीक है, मतलब वो लोग आते हैं इंडिया में, और स्टेप्स मतलब जो जुड़ा हुआ असम इलेक्शन से, ठीक है, एंटर्ड मेघालय, मेघालय में एंटर किया। दूसरा है this time with NPP, NPP and BJP trying, दोनों कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, पोर्ट्रे मतलब कुछ बनाने की, ठीक है, दर्शाने की, द टीएमसी क्या as a Bengali party, TMC जो एक बंगाली पार्टी है, सिंपैथेटिक सहानुभूति फॉर्म है to the people from India's neighbour, ठीक है, कि लोगों की सहानुभूति ले रहे चाह रहे हैं और भले ही वो एक दूसरे के नेबर स्टेट हैं, ठीक है, अब बीजेपी कुछ ना कुछ तो लड़ाई करे, कुछ ना कुछ तो बोलेगी जिससे कि क्या हो, वो भी जीत जाए। ठीक है, हर एक पार्टी अपना अपना सामने लेके आती है, मैटर मुद्दा लेके आती है। आगे देखिए, ताकि सिंपैथिक तरीके से उन्हें वोट मिल जाए। ठीक है, अब ये है हमारा सेंटेंस यहाँ तक। अब मैं इसे एक्सप्लेन कर देता हूँ। TMC and its ally, TMC और उसके जो संबंधित पार्टियां हैं जिन्हें अलाई कर रखा है, हैव बीन एक्यूजिंग, वो क्या करते आ रहे हैं, आरोप लगाते आ रहे हैं, द एनपीपी इज ऑफ मिसरूल। एनपीपी क्या करती है, मिसरूल करती है, गलत तरीके से शासन करती है। And large scale graft in power, जब पावर में होती है तो रिश्वत वगैरह लेती है और अच्छा काम नहीं करती। जैसे हेल्थ में बात करें, यानी कि मेडिकल फील्ड में, एजुकेशन फील्ड में, पीडीएस मतलब पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जिसमें हमें राशन वगैरह मिलता है ना, उसकी बात हो रही है। एंड अदर सेक्टर्स बिसाइड्स, मतलब इसके अलावा स्ट्राइकिंग या लूप साइडेड, ठीक है, लूप साइडेड का, लॉप साइडेड का मतलब मैंने बताया तिरछा होना। Deal with Assam to resolve the border dispute, अब वो एक तरफ झुक जाती है, ठीक है, एनपीपी की सरकार, और वो अच्छे से मतलब जो बॉर्डर सटा हुआ है असम से, वहाँ पे वो जो है सॉर्ट आउट नहीं कर पाती। ठीक है, ये मुद्दे कहीं ना कहीं रहते हैं, ये सभी आरोप लगा रहे हैं एनपीपी पर। द अलाई विश्ड, अब ध्यान देना, ally washed their hand the record of government that they have been part of trying to shift the full blame on to NPP. देखो ये क्या कहना चाह रहे हैं, ये कहना चाह रहे हैं अलाई जितने भी संबंधित पार्टियां हैं हैव वॉश्ड देयर हैंड, उन्होंने अपने हाथ धो रखे हैं, दूर हो गए, इन्वॉल्व नहीं होना चाहते इन चीज़ों में बिल्कुल भी। ठीक है, कैसे कि record of the government, government का जो रिकॉर्ड है that they have been part of, कि वो जो पार्ट हिस्सा रहे हैं इस चीज़ का, ठीक है, trying to shift the full blame on to the NPP. अब वो सब लोग इधर एक तरफ शिफ्ट हो गए और एनपीपी पे क्या बना रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं कि ये मिसरूल करते हैं और ठीक है, जो असम से सटा हुआ बॉर्डर है उसको भी सॉर्ट आउट नहीं करते और लूप साइडेड हो जाते हैं, मतलब एक तरफ झुक जाते हैं और मैटर को सॉल्व नहीं करते। ठीक है, अलाई से जो संबंधित है NPP called the shot never consulted them on the issue. ठीक है, जो अलाई संबंधित है मतलब जो संबंधित पार्टियां हैं एनपीपी के, वो कहती हैं कि उन्हें दाव खेलने की कोशिश करी, शॉर्ट किया, नेवर कंसल्टेड एनी इशू, लेकिन वो आपस में कंसल्ट नहीं किया और ऐसे बोलने लगते हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं मैटर ऐसे सुलझता नहीं है, एक जैसे बोलना चाहिए। Ally in the outgoing government, जो आउटगोइंग गवर्नमेंट है बाहर जाने वाले, आर कंटेस्टिंग अगेंस्ट इट, ठीक है, with each one trying to maximise their strength in the assembly and keeping post poll option open, कि जो अलाई से संबंधित है मतलब जो गठबंधन से संबंधित है, ऑनगोइंग सरकार जो है अभी जो चल रही है और बाहर निकलने वाली है, ऑन कंटेस्टिंग लड़ रही है अगेंस्ट इसके खिलाफ जितने भी मैटर हैं, विद ईच वन ट्राइंग, सबके सब कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, मैक्सिमाइज मतलब बढ़ाने की, स्ट्रेंथ मतलब मजबूती करने की असेंबली इलेक्शन में, कीप और कीप मतलब रखे हुए पोस्ट पोल ऑप्शन ओपन, यानी कि ऐसा नहीं है कि किसी की सरकार मान लीजिए कोई मेजोरिटी में नहीं बन पाया तो ऐसा भी तो हो सकता है सबके पास सोच रहे हैं कि अब इलेक्शन हो जाने दो तो इससे गठबंधन कर लेंगे, इससे गठबंधन कर लेंगे और अपनी सरकार हम बना लेंगे, तो ये भी है, तो ये भी मैटर चल रहा है, लेकिन सभी की सभी क्या कर रहे हैं अभी इफर्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये था आज का एडिटोरियल, आई होप आपने एंजॉय किया होगा, और ना आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो, ठीक है, लाइक करते हो शेयर करते हो तो मज़ा आता है, चीज़ें एक फ्रूटफुल वे में चलती हैं, ठीक है। तो ये पीडीएफ चाहिए आपको तो पीडीएफ मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और आप अगर चाहते हैं कि प्रीवियस जो भी मंथ है आपका नवंबर से लेकर के जनवरी तक जो भी है, और इवन टिल अभी तक आज डेट तक या फैब की पूरी आपकी बुकैब सीट मिल जाएगी, ठीक है। उसके लिए आपको पेड ग्रुप में जुड़ना पड़ेगा, और पेड ग्रुप का जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी डिटेल दे रखी है आपको, फ़ोन पे है, गूगल पे, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, और आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.